वेलकम एस्टुडेंट रस्तोगी आनलाइन कोचिंग क्लासेज में आपका स्वागत है आज क्लास बारह के रसायन भी ज्यान चेप्टर वन के बारे में अध्यन करेंगे तो यह प्रत दिन साथ बज़े साम को लाइब क्लास चलता है आप सभी विद्यार्थिय साथ बज़े लाइब क्लास से जुड़िए और मेरे वीडियो को देखिए और एक अच्छे से नोट्स तयार कर लिजिए तो इस भाग में पढ़ेंगे ठोसों में निवीट संकुलन ठोसों में निवीट संकुलन क्या है बहुत आसान परिभासा है बस थोड़ा सा अगर धियान वीडियो पर दे दीजिए आप लो तो आपको परिभासा पूरा याद हो जाएगा तब इसका उतर धियान से समझेंगे जिस परकार किसी बाक्स के अंदर लड़ू को एक के उपर एक रखकर सजाया जाता है तो आप लोग कभी मिठाई वाले दुकान पे जब गए होंगे जहां मिठाई बनता है जैसे आप लड़ू है रसुल्ला बनता है तो वहां देखे होंगे बाक्स में एक के उपर एक के उपर एक लड़ू रखे रहते हैं लोग सजाया रहते हैं लोग तो ठीक उसी परकार ठोसों में भी ठोस के जो कड होते हैं वह भी एक के उपर एक के उपर जो हैं सजाया रहते हैं उसी को क्या कहते हैं ठोसों में निविट शंकुलन कहते हैं तो अपने कापी में नोट कर लेंगे जिस परकार किसी बाक्स के अंदर लड़ू को एक के उपर एक रखकर सजाया जाता है ठीक उसी परकार ठोस के कड होते हैं वह भी एक के उपर एक सजाय है तो एक के उपर जो कड होते हैं वह एक के उपर एक क्या रते हैं सजाते हैं उसी को विग्यान में क्या कहा जाता है ठोसों में निवीड शंकुलन कहा जाता है अब दूसरे सब्दों में कहा जाए तो दूसरे सब्दों में होगा अवई कडो को निकटतम ब्यवस्था में रिक जो ठोसों के अंदर जो अवई कड होते हैं, निकटतम विवस्था में जो रिक्त अस्थान होते हैं, जब लड़ों को एक दूसरे कूपर एक दूसरे कूपर जब सजा के रखते हैं, तो उसमें कुछ खाली अस्थान होता है, तो ठीक उसी प्रकार जब ठोसों को जब एक के अस्थान होते हैं वह पूर्ण रूप से क्या हो जाए भर देना ही क्या कहलाता है निवीड शंकुलन कहलाता है जैसे यहाँ पर चीतर जब देखेंगे तो चीतर से समझ में आ जाएगा यह ठोस के जो कड़ है एक के उपर एक के उपर देखें रखा गया है इसमें जो खाली अस्थान बीचो बीच में अंदर देख रहा है होंगे चीतर में जो खाली अस्थान जो दिखाई दे रहा है इसी खाली अस्थान को ही का कहते हैं ठोसों में निवीड शंकुलन कहते हैं अब हम लोग पढ़ेंगे इस अपने कापी में बना लीजिएगा जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि ठोस के जो कड होते हैं एक उपर एक उपर रखा गया है अब पढ़ेंगे निवीड शंकुलन के परकार निवीड शंकुलन कितने परकार के होते हैं तो निवीड शंकुलन जो होते हैं तीन परकार के होते हैं याद रखेंगे निवीड शंकुलन कितने प बीमा में निवीड शंकुलन और तीसरा खनाम है त्री बीमा में निवीड शंकुलन तो निवीड शंकुलन कितने प्रकार के हैं समझ में आ गया होगा एक बीमा में निवीड शंकुलन क्या है अब इसके बारे में अध्यान करेंगे अब यहां पे नोट करेंगे एक बीमा में अब इसका उतर समझेंगे अब नाम से ही परिभासा याद हो जाएगा एक बीमा मतलब एक लाइन बसे ऐसे समझें जैसे लड़ू को सजाते हैं जब एक लाइन ही सजा देना ही क्या कहलाएगा एक बीमा कहलाएगा दो लाइन सजा देंगे तो दुई बीमा हो जाएगा तीन लाइन सजा देंगे तो क्या हो जाएगा त्री बीमा हो जाएगा तो आप लोग मिठाई वाले दुकान पे गए होंगे तो जरूर देखे होंगे रशगुला को सजा के रखते हैं एक के उपर एक के उपर रखा जाता है उसी परकार ठोसों को भी एक के उपर एक के उपर रखते हैं तो इसी को विज्ञान में क्या कहते हैं निवेड संकुलन कहते हैं अब इसका उतर ध्यान से देखेंगे ऐसा पैकिंग जिसमें कौण की एक परत को इस परकार बेवस्थित किया जाए कि एक कौण दूसरे को क्या करे आसपर्स करे जब एक लाइन में जब आप लोग लड़ू को देखे होंगे रखा जाता है तो एक लड़ू दूसरे लड़ू को क्या करते है आसपर्स असपर्स का मतलब सटा के रखा जाता है तो जब एक लाइन को जब असपर्स करके रखा जाएगा तो उसी को क्या कहते हैं एक बीमा में निवीड शंकुलन कहते हैं तो अपने कापी में इसको नोट कर लिजिए कि ऐसा पैकिंग जिसमें कण की एक परत को इस परकार बेवस्थित किया जाए कि एक कण दूसरे कण को क्या करें असपर्स करें असपर्स का मतलब सटे उसके अंदर सट करके रखा जाए जो इसमें ठोस के कण होते हैं एक के बगल में जब दूसरा रखेंगे तो उसमें क्या हो दोनों क्या हो एक दूसरे के क्या हो असपर्स करें अब दूसरा आपका परिभासा अगर समझेंगे तो दूसरा परिभासा को भी अपने कॉपी में नोट कर लिजेगा अब दूसरा परिभासा है एक बीमा का ये दूसरा परिभासा है इसमें दो दो परिभ कि गोलो को एक पक्त में निकटतम बेवस्थित किया जाता है इसमें जो अवई कड होते हैं गोलो को एक पक्त में एक पक्त मतलब एक लाइन में इसको निकटतम बेवस्थित किया जाता है बेवस्थित मतलब रखा जाता है जिससे केंदरी गोला दो अन गोले को क्या करें अस असपर्स करता है अता इसकी समन्यवन संख्या क्या होती हैं दो होती हैं यह की समन्यवन संख्या क्या होती हैं दो होती हैं कैसे दो होती हैं अब चितर से समझेंगे जैसे एक गोला यहां पे रखा गया दूसरा गोला यहां पे असपर्स किया फैंश के वाद से असपर्स किया इसमें समन्यवन संख्या तब क्या होती है दो होती है तो समझ में आ गया होगा एक बीमा में निविड शंकुलन क्या है बहुत IMP या हेडिंग है इसे अच्छे से आप लोग तयार कर लिजे और अगला हमनों जब पढ़ेंगे दूई बीमा में निविड शंकुलन अब नाम से ही पता चल जा रहा है कि दूई बीमा अब दूई बीमा निविड शंकुलन का अर्थ है कि यहाँ पर जो है दो लाइन को दो लाइन में जो ठोसो को सजाया जाएगा और एक बीमा का मतलब है एक पक्ती में इसको ठोसो के अवई कंड को क्या करेंगे सजाया जाए तो यहाँ पर लिखेंगे दुई बीमा में निमीड संकुलन ये कितने परकार के होते हैं तो दुई बीमा में निमीड संकुलन दो परकार के होते हैं पहला का नाम है बरगाकार निमीड संकुलन अदूसरा का नाम है खश्ट कोडी निमीड संकुलन तो दुई बीमा में जो न कोड़ी निवीड शंकुलन अब हम लोग समझेंगे बरगाकार निवीड शंकुलन क्या है उसके बाद से समझेंगे खश्ट कोड़ी निवीड शंकुलन क्या है दोनों का उतर बहुत ही आसान है बस थोड़ा सा अगर धियान दीजिये तो आपको पूरी उतर यच्छे से हो जाएगा अब इसका उतर को धियान से देखेंगे बरगाकार निवीड शंकुलन का अब इसमें परिभासा बोला जाएगा तो लिखा जाएगा जब ठोस के कड एक के उपर इस परकार रखें देखें जब ठोस के जो कड होते हैं एक के उपर ऐसे आपको सजाएंगे जो इसकी आकिर्थी किस जैसे बन जाए बरगाकार आकिर्थी बन जाए जैसे लड़ू को सजाए देखे होंगे कई कई जगा दुकानों पे जब गए होंगे तो लड़ों को तिर्भूज के आकार सजाया जाता है रश्कुला को तिर्भूज के आकार के सजाया जाता है तो यहां पे जो है बर्गकार के रूप में बर्ग के रूप में जो ठोस के जो कड होते हैं किसके रूप में बर्ग के आकरती के रूप में इसको सजाया जाएगा इसी को क्या कहते हैं बर्गकार निवीड संकुलन कहते हैं अब यहाँ पे इसका उतर लिखेंगे जब ठोस के कड एक के उपर एक इस परकार रखें की एक बर्गकार आकरती बने किस आकरती बने बर्गक बरगाकार आकरती बने इस बरकार के निवीड को बरगाकार निवीड संकुलन कहते हैं कितना आसान है अगर खश्ट कोड़ी का परिभासा बनाना हो तो सेम उतर रहेगा बस यहां पे जो है बरगाकार के जगा पर खश्ट कोड़ी रहेगा क्या रहेगा खश्ट कोड़ी आकर इस परकार को निवीड को का कहेंगे खष्ट कोड़ी निवीड शंकुलन कहते हैं तो अब यहां पर जो है बर्ग निवीड शंकुलन का आकृति को देखेंगे जब तिया ठोस के अवई कड़ है इसको एक के उपर एक के उपर क्या हुआ है सजाया गया है इसके उप में देखेंगे जब सजाने के बाद से देखेंगे इसके अंदर जो है एक बरगकार जो है आकरती बन रहा है तो इस बरगकार आकरती बनने के वज़ा से इसका क्या नाम हो जाएगा तब बरगकार निवीड शंकुलन अब यहाँ पर जब चितर देखेंगे तो यहाँ पर भी जो अवई कड है एक दूसरी एक उपर क्या हुआ है सजाया गया है इसमें जो आकरती बन रहा है यहाँ पर यह आकरती को का कहेंगे खश्ट कोडी निमीड शंकुलन कहते हैं तो समझ में आगया होगा दोनों आकरती तो इसकी परिभासा तो बता दिये अब इसकी परिभासा भी अपने कांपी में नोट कर लीजिए तो खश्ट कोडी निमीड शंकुलन अब इसका परिभासा जब अपने कांपी में लिखेंगे अब इसके पहले क्या बताए है बर्गक तब बर्ग कार में क्या है बर्ग के आकार जैसे बर्ग किसे कहते हैं जिसकी चारों भुजाएं आपस में क्या हूँ बराबर हूँ खश्ट कोड़ी मतलब इसमें 6 भुजाएं हो खश्ट कोड़ी के मतलब इसमें कितनी भुजाएं बनें 6 भुजाएं बनें तो लिखेंगे जब ठोस के कंड एक के उपर इस परकार से रखे हों की एक खश्ट कोड़ी आकरती बने जब ठोस के जो अवई कंड है एक के उपर एक के उपर ऐसे सजाएंगे जिसमें आकरती कैसा बने खश्ट कोड़ी आकरती बने तो इस परकार के निमीट संकुलन को खश्ट कोड़ी नि निमीट संकुलन क्या है और एक बार आकरती को एक बार और देख लेंगे इसमें जो बना हुआ है आकरती ध्यान देंगे इसमें 6 हो जाए है एक दो तीन चार पांच है इसमें 6 हो जाए है इसलिए से का कहेंगे खश्ट कोड़ी कहेंगे और इसमें 4 हो जाए है और यह आकरती जो है बर्ग है जिसके चारो भुजाएं आपस में क्या है बराबर है तिसने आप बर्ग निवीड संकुलन है और यह जो है खश्ट कोडी निवीड संकुलन है अब समझेंगे त्री बीमा में निवीड संकुलन क्या है तो बहुत असान है त्री बीमा नाम से ही पता चल जा र रख दें तो कौन सा बीमा बन जाएगा तो त्री बीमा बन जाएगा तो इसका उतर जब अपने कापी में लिखेंगे तो इसका उतर होगा जब दूई बीमा सरनचना के उपर एक बीमी सरनचना और रख दी जाए अब देखिए दूई बीमा जो हमारा जो सरनचना बना हुआ है उसके उपर एक और बीमा सनरचना क्या कर दिया जाए रख दिया जाए तो समझ में आ गया होगा कि दूई बीमा जैसे यहाँ पर एक लाइन और दो लाइन बनाए गया तो दो लाइन के उपर एक और लाइन को क्या कर दिया गया रख दिया गया तब कौन कितने लाइन हो ग शंकुलन कहते हैं तो समझ में आ गया होगा त्री बीमा में निमीड शंकुलन क्या है द्वी बीमा के ऊपर एक बीमा सा नचना और रख दी जाए तो इस परकार के शंकुलन को क्या कहेंगे त्री बीमा में निमीड शंकुलन कहते हैं तो इस भाग में आज हम लोग पढ़े है निवीड संकुलन निवीड संकुलन क्या है निवीड संकुलन के कितने परकार होते हैं तो इस वीडियो में आज के जो पढ़ाई हुआ निवीड संकुलन हुआ कल के जो वीडियो अपलोड किया जाएगा बताया जाएगा तो कल के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे रिक्तियां क्या पढ़ेंगे रिक्तियां कितने प्रकार के होते हैं तो कल के वीडियो जरूर आप लोग अध्यन कीजिएगा कल का जो वीडियो रहेगा रिक्तिका और रिक्तिका के बारे में कल अध्यन किया जाएगा तो आज इतना ही वीडियो में बताया जाएगा कल साम को साथ बजे लाइब कलास से हमारे लाइब कलास से आप सभी स्टुडेंट जुड़ते रहिए यदि आप नए हैं मेरे चैनल पर तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वेल आइकन घंटी को जब आपसन को ओके करेंगे तो उसमें तीन आपसन आता है तो पहले वाले आपसन आल वाले आपसन को आप लोग ओके कर लिजे जिसे कोई भी वीडियो को upload किया जाएगा तो उसका मैसे तुरंट आपके पास पहुंच जाएगा तो कल साम को साथ बज़े मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार